नमस्ते दोस्तों, Anita Jain recipe में आपका स्वागत है। मैं अनीता जैन आज aloo bukhara jam बनाएंगे, तो चलिए शुरू करते हैं।
इसके लिए मैंने लिए 250 ग्राम आलू बुखारे और 150 ग्राम चीनी। जितनी भी क्वांटिटी में आलू बुखारे ले उसके 2/3 कप चीनी ले ले। अब सबसे पहले इसकी गुठली निकालेंगे। इसकी गुठली निकाल लेंगे सभी में से। ये आलू बुखारे के सभी बीज निकाल लिए। अब सबसे पहले इसे पैन में डालेंगे और चीनी डाल देंगे। हमें चीनी सिमाच पर ही पकानी है। अगर हम खुलाच कर देंगे तो चीनी जलने लग जाएगी, तो इसलिए सिमाच पर ही पकाना है। चीनी गल गई है इसमें कंप्लीट। देखिए कलर भी आने लग गया इसमें पिंक। अब गैस फुल कर देंगे और इसे कंटिन्यू फुल आंच पर ही पकाएंगे। आलू बुखारे पकने लग गए हैं। इनके छिलके हटाने नहीं है, छिलके भी इसी में पकने देंगे। अब जैम की स्थिति तक आने तक हमें इसे पकाना है। ये हमारे आलू बुखारे देखिए सभी पक गए हैं और इसका कलर भी कितना अच्छा आया है। अब हम एक प्लेट में लेके देख लेते हैं। देखिए गाढ़ा हो गया है, इस तरह से देख ले और गैस बंद कर देंगे और इसे अब ठंडा होने देंगे। ये हमारा आलू बुखारे का खट्टा मीठा जैम बनके तैयार हो गया है। देखिए कितना अच्छा बना है। इसे ब्रेड पे लगा के खाइए।
मेरे वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करिए और आने वाले सभी वीडियो को देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.